FIFA world cup दो हज़ार बाईस में मंगलवार को सऊदी अरब और अर्जेंटीना के बीच मुकाबला खेला गया। इस मैच में सऊदी अरब ने बड़ा उलटफेर करते हुए अर्जेंटीना को दो एक के अंतर से हरा दिया। इस मैच में मिली जीत के बाद सऊदी अरब में जश्न का माहौल है। किसी ने सोचा तक नहीं होगा कि वर्ल्ड कप की दावेदार मानी जा रही अर्जेंटीना का टूर्नामेंट में ऐसी शुरुआत होगी। इस रोमांचक मैच के बाद सऊदी अरब के किंग सलमान ने पूरे देश में छुट्टी का ऐलान कर दिया। इस फैसले से सऊदी अरब ने देश में फुटबॉल के एक नए युग को जन्म दिया है। किंग ने लिया फैसला। सऊदी किंग सलमान के इस आदेश के बाद से बुधवार को सऊदी अरब के सभी सरकारी और प्राइवेट संस्था में काम कर रहे लोगों को छुट्टी दी गई है। साथ ही सऊदी के सभी स्कूल और कॉलेज में भी छुट्टी का ऐलान किया गया है। अर्जेंटीना से मिली जीत के बाद सऊदी अरब के खिलाड़ियों का भी वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। खिलाड़ी ड्रेसिंग रूम में sports minister Prince Abdul Aziz को कंधे पर उठाकर नाच रहे हैं। Crown prince Mohammad bin Salman ने भी टीम के इस जीत को एंजॉय किया और टीम के जीत के बाद दुआएं मांगी। FIFA वर्ल्ड कप के ग्रुप स्टेज में अर्जेंटीना और सऊदी अरब के बीच खेले गए मुकाबले में अर्जेंटीना की ओर से मेसी ने मैच के दसवें मिनट में पेनल्टी की मदद से गोल दागा। मैच के अड़तालीसवें मिनट तक सऊदी की टीम पीछे चल रही थी, लेकिन अल-सेहरी ने गोल दागकर मैच को एक एक की बराबरी पर कर दिया। थोड़े ही देर बाद सलेम अल-दवासरी ने मैच के तिरपनवें मिनट में एक ऐसा गोल दागा जिसे देख मेसी भी हैरान हो गए और सऊदी ने इस मैच में दो एक की लीड ले ली, जिसे उन्होंने मैच के फुल टाइम तक बनाए रखा और मैच को दो एक के अंतर से जीत लिया। टीम के गोलकीपर मोहम्मद अल ओवैसी को उनके शानदार गोल बचाव के लिए मैन ऑफ the match भी चुना गया था।